Bengal में जो हो रहा है अभी, जहाँ पे लोगों को, लोगों के घर जलाए जा रहे हैं, उन्हें मारा जा रहा है, उनके परिवारों को मारा जा रहा है, बेटियों बहुओं के साथ रेप हो रहा है, उन्हें उठा के ले जाया जा रहा है, गैंग रेप हो रहा है, इस सब का जिम्मेवार कौन है? देखिए, ये बात सीधी सी है, ये ही दोनों हैं जो है पूरे इस उसके जिम्मेवार हैं। आप सोचेंगे यहाँ क्विंट का वो लगा है तो मैं कांग्रेसी हूँ, मैं पूरे हिंदुत्ववादी होके इनसे सवाल पूछना चाहता हूँ कि ममता जो कर रही है वो तो एक डिक्लेयर्ड जिहादन है, वो इस जिसे बोलते हैं उसने ये सोच लिया है कि हिंदू समाज को पूरा ख़त्म कर देंगे बंगाल से। लेकिन ये दोनों जब इनके खुद के लीडर्स जिसे बोलते हैं ना तो ये बीजेपी वर्कर्स के लिए स्टैंड ले रहे हैं ना हिंदू के लिए स्टैंड ले रहे हैं, तीन सौ सीटें इन लोगों को किस लिए दी गई थी? मेरे हिसाब से इन्होंने जिस तरह का जिसे बोलते हैं समाज में हिंदू समाज के साथ विश्वासघात किया है, मैं समझता हूँ ऐसा किसी ने नहीं किया, इवन गांधी ने भी इस तरह का विश्वासघात नहीं किया है जिस तरह का इन दोनों ने किया है। जब इन्हें ये सीटें दी गई हैं, ये क्यों नहीं वहां पे राष्ट्रपति शासन लगाते, क्यों नहीं वहां पे सेंट्रल फोर्सेस को लगा के उसकी गवर्नमेंट को बर्खास्त करते? लोग कहेंगे कि आ, सुप्रीम कोर्ट उसको रिवर्स कर देगा। क्या रिवर्स कर देगा? वहां पे जो लोग मर रहे हैं उसके लिए कौन जिम्मेवार है? कौन रेप रेप्स के लिए जिम्मेवार है? रोज फोटोग्राफ आ रही है, ना तो वो किसी उसके जवाब दे रही है, ना वो उल्टा जिसे बोलते हैं सीबीआई पे हमारे सेंट्रल फोर्सेस पे अटैक करवा रही है। हैं ये जिसे बोलते हैं कब तक चलेगा और कब तक ये दोनों सिर्फ बुत बन के खड़े रहेंगे और कब तक हिंदू समाज इनको जिसे बोलते हैं इनकी तरफ देखता रहेगा कि ये कुछ करेंगे। ये इनके जैसे नपुंसक ना तो कुछ पहले किया था ना आगे करेंगे, ये सिर्फ तमाशा देख सकते हैं, तमाशबीन है एक नंबर के। और अब ये समय आ गया है हिंदू समाज को ये समझने का कि ये अपनी लड़ाई है, हमें खुद लड़नी पड़ेगी और एक साथ गुट बनाओ, इन लोगों के भरोसे मत बैठो। ये आरएसएस, वीएचपी, ये सब साले पखंडी हैं एक नंबर के, एक नंबर के परम पखंडी हैं। शास्त्र कहता है कि समाज में सबसे बड़ा जुर्म जो है वो ना तो बलात्कार है ना मर्डर है, सबसे बड़ा जुर्म है विश्वासघात। और इनसे बड़े विश्वासघाती इस पूरे ब्रह्मांड में नहीं है। इन्होंने पूरे हिंदू समाज के साथ विश्वासघात किया है, सीटें लेने के बाद कहीं एक्शन नहीं लिया। लोग पूछेंगे इतनी जिसे बोलते हैं कठोर लैंग्वेज यूज करने की क्या जरूरत है? आप देखिए इनका तबलीगी जमात में जब कोरोना जिहाद फैलाया गया, जिसकी जगह द्वारा हजारों हिंदुओं की जान गई, तो वहां पे कहा गया कि हम एक्शन लेंगे। उनके मौलाना साद ने और तबलीगी जमात में जगह जगह जाके कोरोना फैलाया। क्या किया इन्होंने? कुछ नहीं किया, सिर्फ तालियां मारते रहे। और हर टीवी चैनल में आप देखना एक्शन होगा, कुछ बहुत बड़े होने वाला है, बहुत बड़ा होगा, बहुत बड़ा होगा, और सबको पता है कितना बड़ा हुआ है। सुशांत मर्डर केस, कब से ये केस चल रहा है? कुछ नहीं, ना तो सीबीआई कुछ मुंह में दही जमा के बैठ गई है, ना तो वो कुछ कर रही है। लड़कियों के रेप करके उनको सरेआम जिसे बोलते हैं इमारतों से फैन जाता है दिशा दिशा मर्डर केस में, और यहाँ पे उसको सुसाइड डिक्लेयर किया जाता है। और ये कहते हैं कि गवर्नमेंट को बर्खास्त करने के लिए ये वो पर्याप्त नहीं है। मैं कहता हूँ हिंदू समाज खुद भी मर गया है और मरे हुए समाज से कुछ उम्मीद नहीं की जा सकती, क्योंकि जब उन्हें ये दिशाहीन समाज जिसको ये समझ नहीं आ रहा है कि तुम्हारी कब्र खोदी जा रही है, ये चुप्पी जो साध रखी है इन दोनों ने। सुशांत मर्डर केस में कुछ हुआ? कुछ नहीं हुआ। है महाराष्ट्र गवर्नमेंट का वैसे केस जहां पे ये आ, उनसे बड़े बड़े उद्योगपतियों से वसूली कर रहे थे, उस केस में क्या हुआ? उनके बाहर, जिसे बोलते हैं उनके बंगले के बाहर गाड़ियों में एक्सप्लोसिव प्लांट किए जा रहे थे, कुछ नहीं हुआ। और ना कुछ हुआ है ना कुछ होगा। बस सीबीआई इंक्वायरी एक ये मुद्दा है जिसमें आई वॉश किया जाता है। आई वॉश का मतलब है कि बस एक सीबीआई इंक्वायरी खोल दो, कुछ पैसे इधर आएंगे कुछ उधर जाएंगे और केस चलता रहेगा। जन, जनता तो बेवकूफ है ही, वो तो कुछ बोलेगी नहीं। 22 किलो यूरेनियम पकड़ा गया न्यूक्लियर ग्रेड, ये इतना बड़ा मामला है, हजारों लाखों की जान जा सकती है, लेकिन क्या हुआ? न्यूज मीडिया उसे दबा रहा है और ये दोनों तो मुंह में बुत्त दमा के दही की तरह बैठे हुए हैं, कोई इस पे सवाल जवाब नहीं हो रहा। ये क्या हो रहा है महाराष्ट्र में हैं? और आज भी जिसे बोलते हैं कितने किलो वहां पे एक्सप्लोसिव पकड़ा गया, हजारों किलो एक्सप्लोसिव पकड़ा गया है, और ये सिर्फ तमाशबीन यहां पे तमाशा कर रहे हैं। ये ये दोनों इनको, इनके मुंह को काला करके सड़क पे घुमाना चाहिए। और जिसे लगता है कठोर शब्द है तो मैं कहता हूं ये बहुत बहुत सिंपल सजा है, जिस तरह का इन्होंने यहां पे तमाशबीनपंथी आरएसएस और इन्होंने फैला रखी है। हैं कोविड नाइनटीन में इतने लोगों की जान गई, इन्होंने क्या किया? ये कहते हैं दिल्ली गवर्नमेंट ने कुछ एक्शन नहीं लिया, तो आपने उसको बर्खास्त क्यों नहीं किया? क्यों नहीं बर्खास्त किया दिल्ली गवर्नमेंट को आपने? क्यों नहीं कंट्रोल ले लिया आपने पूरा? क्योंकि आप कुछ करना ही नहीं चाहते। ना आपने महाराष्ट्र में कुछ नहीं किया, ना आपने दिल्ली में कुछ किया, ना आपने बंगाल में कुछ किया। और आज जब बंगाल जल रहा है तो आपसे बेंगलुरु राइट्स में क्या हो गया था? क्या एक्शन लिया? कुछ एक्शन नहीं लिया। आप सिर्फ तमाशबीनपंथी कर रहे हो और सिर्फ ये अपना चेहरा ऐसा दुबा के बैठ जाते हो। और आज बंगाल जब जल रहा है तो पूरा देश इनसे पूछ रहा है कि क्या अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो इस्तीफा तो दे सकते हैं, वो करिए आप। आप इस्तीफा दे दीजिए। अगर और हिंदू समाज को यह समझ नहीं आ रहा कि अगर ये नहीं तो कौन देश चलाएगा, योगी जी चलाएंगे, अगर योगी जी नहीं है तो कोई और चलाएगा। और हिंदू समाज ये समझ के बैठा है कि बीजेपी के अलावा कोई विकल्प नहीं है। ऐसा नहीं है। अगर आपके अंदर एकजुटता है, आपके अंदर वो है, आप अपने प्रतिनिधि को खड़ा करिए जो आपकी समाज की सुने और उसको खड़ा करके जिताइए इंडिपेंडेंट के रूप में। इनके ऊपर डिपेंड करने की जरूरत नहीं है, अपनी कब्र मत खोदो। विकल्प विकल्प वही है, आपको अब या तो लड़ना है या मरना है। और मैं समझता हूं हिंदू समाज जो चुप करके बैठा है वो मृत्यु के कगार पे ही है। अगर ये लोग कुछ नहीं करते हैं अब तो इनका जिसे बोलते हैं सुपड़ा साफ कर देने का टाइम आ गया। बिल्कुल सुपड़ा साफ कर दो, एक सीट नहीं मिलनी चाहिए इनको। आज जितना भी मीडिया है वो सारा का सारा मीडिया जिसे बोलते हैं इसराइल के ऊपर फोकस कर रहा है। अरे भाई, इसराइल दूसरा देश है और ये पैलेस्टाइन दूसरा देश है। हिंदुस्तान की प्रॉब्लम्स पे पहले आप फोकस क्यों नहीं करते? आप उनकी तो वाहवाही कर रहे हैं, अपनी सरकार की नाकामियों को क्यों छुपा रहे हैं? क्योंकि ये सब पैसे लेके बैठे हैं। जितने भी 90 परसेंट मीडिया वाले हैं ये सब बंगाल की खबर जानबूझ के नहीं दिखा रहे हैं या उसके बारे में बात नहीं कर रहे हैं, क्योंकि इनको पता है इससे मोदी के ऊपर वो आ रहा है, पैसे खा के बैठे हैं। सो अब हम बात करते हैं कि बंगाल में हो क्या रहा है। यहाँ पे जो जिहादी एलिमेंट्स हैं आपके बांग्लादेशी और रोहिंग्यास, वो लोगों के ऊपर जाके, बस्तियों के ऊपर जाके अटैक कर रहे हैं, पचास पचास सौ सौ की टोलियों में आ रहे हैं, वहाँ पे आर्सन कर रहे हैं, आगजनी कर रहे हैं, लूट कर रहे हैं और फिजिकल वायलेंस कर रहे हैं, लोगों को मार रहे हैं, रेप करके लोगों के लड़कियों को उठाया जा रहा है, उनको गैंग रेप करके मार दिया जा रहा है और जो लोग हैं ऊपर के जो आवाज़ उठा रहे हैं उनको गैंग रेप के थ्रेट्स दिए जा रहे हैं, औरतों को, फैमिलीज को गैंग रेप के थ्रेट्स दिए जा रहे हैं, मर्डर किए जा रहे हैं लोगों के और उन मर्डर्स को टांगा जा रहा है दीवारों पे इंटिमिडेट करने के लिए, स्टैबिंग्स की जा रही हैं और सरेआम ये थ्रेट्स दिए जा रहे हैं, या तो आप कन्वर्ट हुई या मार दिए जाओगे। ये आज बंगाल की हालत है और जिसके बारे में कोई यहाँ का मीडिया एक दो पत्रकार को छोड़ के कोई बात नहीं करना चाहता, क्योंकि सारे के सारे मोडू, मोदी की पिछवाड़ा चाटते हैं। मोदी के पिछवाड़ा चाटने में उनको जो आनंद आ रहा है वो कहीं नहीं आ रहा, क्योंकि ये मोदी पूरे देश को बर्बाद कर रहा है और इतना बड़ा सिस्टम फेलियर है जिसकी कोई हम गणना नहीं कर सकते। कश्मीर होने के बाद तुम सांप पीटने का क्या फायदा, यहां पे दूसरा बंगाल जो है कश्मीर बनता जा रहा है। यहां पे कोलोसल सिस्टम फेलियर, ना सुप्रीम कोर्ट कुछ कर रहा है, ना हाई कोर्ट कोई संज्ञान ले रहा है, ना सीबीआई कुछ कर रही है, ना गवर्नमेंट कुछ कर रही है, ना सेंटर कुछ कर रही है, ना पुलिस कुछ कर रही है। ये क्या तमाशा है? कोई कुछ करने को रेडी नहीं है। यहां पे मर्डर्स हो रहे हैं, रेप्स हो रहे हैं, क्या हो रहा है ये तमाशा? और सबसे बड़ी बात है, इस सब के लिए जो जिम्मेवार है वो मोदी और शाह ही हैं, क्योंकि उनके इस इनएक्शन की वजह से, विश्वासघात की वजह से ही हो रहा है। उन्होंने पहले तो बंगाल में बहुत जाके जय श्री राम के नारे लगाए और अब अपने घर में एक बेड के नीचे छुप के बैठ गए हैं दोनों, बाहर नहीं निकल रहे हैं। कुछ करने की हिम्मत नहीं थी तो यह पहले तमाशबीनपंथी करी क्यों तुमने? तभी हथियार डाल दिए होते, कम से कम लोग तो नहीं मरते। अब सवाल उठता है जिसके बारे में कोई बात नहीं करना चाहता कि बंगालियों को इस वक्त क्या करना चाहिए। देखिए, आपको लड़ना पड़ेगा, सीधी सी बात है। आप अगर इन थ्रेट्स के, लेकिन ये मैं जानता हूं क्योंकि पुलिस जब आपके साथ नहीं हो, आपके अगेंस्ट हो, तो लड़ना उतना आसान नहीं होता। आपको क्या करना है, आप अपने परिवार में जितने भी लेडीज़ हैं उनको शहर से बाहर भेजिए, बंगाल से बाहर भेजिए, किसी भी एक या दो मर्द के, और बाकी के जितने भी फैमिली के मर्द हैं या तो वो घरों में रहें, और अगर घरों में रहना सेफ नहीं है तो वो जंगल का रुख करें। जंगल में जानवर खाएं मार के, बिल्ली, कौआ, पिजन, गिलहरी, कुछ भी मार के खाएं और उससे एनर्जी पाएं, लेकिन लड़ें। और घर में जितनी तलवारें दरातें सब पड़ी हैं वो निकाल लो और उनको तेज कर लो, और जहां भी ये हरे टिड्डे मिले निपटा दो सालों को। अगर तुम एक भी हो, देखो मरना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, मरना सबको है, मृत्यु शाश्वत सत्य है, लेकिन मरने से पहले इनसे लड़ो। अगर एक हो दस को मार के मरो, अगर हजारों ऐसे लाखों को मार देंगे इनको भी सबक आएगा और पूरी इसकी जिसे बोलते हैं तंत्र की नलियां हिल जाएंगी। लेकिन दस दस के गुट बनाओ और लड़ो, महाकाली का नाम लो, सर पे कफन बांधो, काले रंग का महाकाली को सबसे फेवरेट रंग है, और उसके बाद टूट पड़ो, जैसे सिंह टूट पड़ता है जानवरों के ऊपर, वैसे टूट पड़ो इनके ऊपर। और अगर घरों में रह के नहीं कर सकते तो जंगल में जाओ, ग्रासलैंड में जाओ, छुप छुप के गोरिल्ला वार करो, लेकिन जिसे बोलते हैं सरेंडर मत करो, रिलोकेट करो। अगर आपको लगता है आपकी तादाद बहुत कम है और आप किसी प्रकार से लड़ने में सक्षम नहीं है तो आप रिलोकेट करिए उन एरियाज में जहां पे जिसे बोलते हैं वायलेंस नहीं है, बट किसी भी स्थिति में कन्वर्ट मत करिए। अगर ज़्यादा दिक्कत है तो जहर खा लीजिए, लेकिन जान दे दीजिए, बट कन्वर्ट मत करिए। और लड़ो, वापस लड़ो इनके इनके साथ, इन जिहादियों के साथ। इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इंसान डरता सिर्फ़ दो स्थितियों में है। एक स्थिति में जब उसको पता है कि मृत्यु से सबसे ज़्यादा डर लगता है। मृत्यु ये नहीं है जो सामने खड़ी है, मृत्यु वो है जब आप अपने धर्म को त्याग देते हैं, जब आप अपने धर्म से विमुख होके, जिसे बोलते हैं ये हथियार उठाना बंद कर देते हैं। क्यों? क्योंकि अगर आप लड़ेंगे नहीं तो इन जिहादियों के हौसले और बुलंद होंगे। आज ये तुम्हें कन्वर्ट करने के कह रहे हैं, कल वो तुम्हारी बेटियों और बहुओं को उठाएँगे। इसलिए इनसे डरने की ज़रूरत नहीं है, लड़ो। मरना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, इंसान जो भी आया है वो मरता है, लेकिन मरने से पहले दस को मार के मरो और इनसे लड़ो, जिसका तुम्हें अधिकार जिसे बोलते हैं संवैधानिक भी है। अगर तुम्हारे साथ ऐसा हो रहा है तो तुम लड़ो, और घर में दरातियाँ, तलवार, डंडे, भाले जो मिल जाए उससे लड़ो। और अगर घर में नहीं लड़ सकते तो जंगलों में जाओ, पर लड़ो, और जंगल में जो जानवर मिल जाए उसे उसका भक्षण करो, और उसका भक्षण करके एनर्जी प्राप्त करो, और उससे खाने के बाद इनसे लड़ो, पुनः लड़ो, जिसे बोलते हैं संगठित होके, और दस दस सौ सौ के गुट बनाओ, और जिसे बोलते हैं हथियार उठाओ, गुरिल्ला युद्ध करो, लेकिन इनके सामने हथियार घुटने टेकने की ज़रूरत नहीं है। बंगालियों खड़े हो, तुम महाकाली के भक्त हो, डर नहीं सकते, पाठागिरी अपनाओ और इनकी जो लड़ाई है इन तक लेके जाओ, लेकिन डरने की ज़रूरत नहीं है। इनका शासन के पूरी बागडोर हरा दो तुम। राम, अगर तुम सही में राम के भक्त हो और अगर तुम्हारी शिलाओं में रक्त बह रहा है तो ये काम करो, इनसे डरो मत, लड़ो इनसे, पुनः संगठित होकर लड़ो। यही मेरा आदेश है तुम्हारे को। जय हिंद, जय भारत।